ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ doctor Swaiman Singh, welcome to Road to Medicine. ਅੱਜ ਦਾ ਥੋੜਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਐਪੀਸੋਡ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯਾਰ ਹਰਿਆਣੇ ਤੇ Punjab 'ਚ ਪਾੜ ਪੈ ਗਈ, ਜਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਗਏ, ਜਾਂ ਇਕੱਲਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਫੇਰ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਵਿਚਰਦੇ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਵੇਖਦੇ ਆ, Punjab ਦੇ, ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ, ਦਿੱਲੀ ਦੇ, ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ, ਕਰਨਾਟਕਾ ਤੋਂ ਵੀ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ, ਕੇਰਲਾ ਤੋਂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਐਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਾਟ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਨੈਕਟਡ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਉਂਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦਈਆ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਫਿਰ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਟ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਵਾ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਦਿੱਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਅਗੇਨ ਸਾਡਾ ਇਹੋ ਹੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਮੈਸੇਜ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ, ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਕਿ ਯਾਰ ਇਕੱਲੇ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਆ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਹੁਣ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਦੁੱਧ ਦੇ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸਵੇਰੇ, ਹਨਾ, ਇਦਾਂ ਹੀ ਮਤਲਬ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਆ। ਤੋ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚਿਓ ਕਿ ਇਕੱਲੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਤੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਗਏ ਆ। ਬਾਕੀ ਤੇ ਜੇ ਆਪ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ, ਜਦ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਦਇਆ ਜੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਰੱਖਿਆ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੇ ਸਾਰਾ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਹ ਇੱਥੇ ਆਹ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਤਾ ਬਾਈ ਬੇਟਾ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੀ। ਸੋ ਦਇਆ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ में ਥੋੜਾ ਸਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਔਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮਾਈਕ ਪਾਸ ਔਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਜੀ।
मैं DP Dahiya, lecturer retire Delhi Pradesh से। आज ये लगभग 2.5 महीने इस आंदोलन को हो गए हैं। 26 तारीख के एक दुर्भाग्यपूर्ण एपिसोड के बाद कुछ शरारती तत्वों को इस आंदोलन के साथ छेड़छाड़ करने का कुछ मौका मिला। उन्होंने कोशिश भी की। गाजीपुर बॉर्डर पे, सिंघू बॉर्डर पे जहां आप खड़े हुए हैं, ये टिकरी बॉर्डर है, जहां पे लाखों की संख्या में किसान एकत्रित है अनुशासित तरीके से। उनसे जो छेड़खानी की गई कि हम लोकल परेशान हैं आपके आंदोलन से। असल में जो लोकल जो लोग थे, जो इस आंदोलन से जुड़े हुए हैं, जिनकी जरूरत है ये आंदोलन, जिनके जीवन और मरण की रेखा खींचती है ये आंदोलन, ये आंदोलनकारी बेचारे फांसी के फंदे को अपने गले से दूर रखना चाहते हैं। इन तीन काले कानूनों के रूप में और एमएसपी को कानून बनाने के रूप में सरकार से निवेदन कर रही है, सरकार के कान पे जूं नहीं रेंग रही है।
इन लोकल लोगों को महसूस हुआ ये हमारा ही आंदोलन है, ये कौन लोकल आ गए जो कह रहे हैं कि हम आपसे परेशान हैं। आज आपसे वे रूबरू हुए। यहाँ के सारे अपने सिख समुदाय के लोग लोकल में से, ये नहीं कि खेती से केवल जाट ही जुड़े हुए हैं, दूसरे सभी व्यक्ति, वो मेरे को कास्ट की बात नहीं है, आज जो खेत के काम से जुड़े हुए हैं वो सभी यहाँ पे इकट्ठे हुए। ये बैनर भी लिखे हुए हैं। ये बिटिया यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है, ये आपके इसके हाथ में इन्होंने देखा भी होगा, 3-4 दिन पहले भी इन्होंने यहाँ पे एक मार्च किया था। हमने आश्वासन दिया है हमारे आंदोलनकारी साथियों से, वो चाहे Punjab के हैं, हरियाणा के, किसी भी प्रदेश के जो किसान, जो खेती जुड़े हुए लोग हैं, जो इन कानून के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, कि हम आपके साथ हैं, तन से, मन से, धन से। अब आपको किसी प्रकार की जिस तरह से पीछे छेड़खानियां हुई, अब किसी की हिम्मत नहीं है, उनकी अकल ठिकाने ला दी गई है। तो बहुत बड़ी सपोर्ट मिलने जा रही है इस आंदोलन को, बहुत बड़ी ताकत है और ताकतवर बन जाएगा यह आंदोलन। अब वो दूर नहीं है कि जब विजयश्री आपके यहाँ चल के आपका स्वागत करेगी। और मैं समाज के सभी दूसरे जो हिस्से हैं, इस मीडिया के माध्यम से, मीटिंग के माध्यम से उनसे भी निवेदन करना चाहूंगा, मीडिया के भाइयों से भी निवेदन करना चाहूंगा कि मीडिया की गरिमा को बनाए रखने के लिए जरा खबरों को बिल्कुल निष्पक्षता से दिखाएं, क्योंकि अब ये सरकारें तो आने जाने की चीजें हैं, ये टीआरपी ऊपर नीचे होती रहती हैं, लेकिन अगर आपके चैनल की एक बार विश्वास खत्म हो गया तो आपका करियर खत्म हो जाएगा, नौकरी करने वाला को भी, चैनल वालों को भी। तो मेरा निवेदन है कि जिस तरह से, क्योंकि हमारा नेट ही बंद कर दिया है, हमारी बातें नहीं पहुंच रही लोगों के पास, लेकिन हम तो सारे इकट्ठे हैं, जैसे तैसे हम अपना एक बीच में एक मीडियम बना रखा बात करने का, मैसेज कर देते। तो आंदोलन आज किसी प्रकार की कोई कमी है, लोकल पूरी तरह से सपोर्ट है, सपोर्ट रहेगा। हम कोशिश करेंगे आंदोलनकारी जो हमारे भाई Punjab से या हरियाणा के दूसरे दूर दराज के इलाके से आए हैं और दूसरे प्रदेशों से आए हैं, इनसे लोकल होने के नाते हम दो कदम आगे चले इनसे, ताकि आंदोलन को की और धार मिले और तेज हो आंदोलन। डॉक्टर साहब, डॉक्टर स्वाभिमान सिंह जी, इनकी इंट्रोडक्शन की क्या जरूरत है, सब जानते हैं इनको, ये भी दो शब्द इसके बारे में बोलना चाहेंगे डॉक्टर साहब जी।
ਹਾਂਜੀ, thank you sir ਜੀ। ਸੋ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਮਿਲਾਉਂਗਾ, ਸਾਡੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਗੈਸਟ ਆ ਸੁਖਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੱਥ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਟੇਜ ਵੀ ਸੰਭਾਲਦੇ ਆ ਇੱਥੇ, ਨਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਜੋ ਟਰਾਲੀ ਟਾਈਮਸ ਚਲਾਦੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਇੱਥੇ ਆ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿਛਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਸੀ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਸੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤੇ ਮੇਨ ਸਟੇਜ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਸੰਭਾਲਦੇ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਸ਼ਾਇਦ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਮੁੜ ਗਏ ਆ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਹੁਣ ਫੇਰ ਅੰਦੋਲਨ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ?
देखो, सबसे पहले तो हम अपने भाइयों को जो लोकल लोग हैं जहाँ के आसपास के, उनका धन्यवाद करना चाहते हैं और हरियाणा के जो सारे किसान हैं उनका भी, क्योंकि आंदोलन Punjab और हरियाणा से शुरू हुआ। हमको जो लगता था कि अगर हरियाणा में आंदोलन तेज नहीं हुआ तो लंबा समय टिकना हमारा वहाँ पर मुश्किल होगा, क्योंकि हर चीज़ दूर से नहीं लाई जा सकती। मगर हमारे ये खदशे निर्मूल साबित हुए, क्योंकि ना सिर्फ हरियाणा के किसान हमारे से भी ज़्यादा ताकत से इस आंदोलन में कूदे, बल्कि जो लोकल लोग हैं आसपास के, टिकरी के, बहादुरगढ़ के, इन लोगों ने अपनी फैक्ट्रियां, अपनी दुकानें, हर चीज़ हमारे लिए खोल दिया। चाहे नहाने धोने का कुछ दिक्कत था, चाहे सामान का, तो लोगों ने कहा कि हमारी हर चीज़ आपके लिए है। इसके सहयोग के चलते ही इतना लंबा समय आसानी से टिकना हमारे लिए संभव हुआ। और मीडिया, जो सरकार का मीडिया है, उसने कोशिश किया कि हमारे खिलाफ बाहर अफवाहें फैलाई जाएं, ये सिर्फ Punjab का आंदोलन है, ये सिखों का आंदोलन है, ये खालिस्तानियों का आंदोलन है। मगर ये बात साफ हो गई, एक दिन से ज़्यादा सरकार का कोई प्रोपेगेंडा नहीं टिका, क्योंकि ये किसानों का आंदोलन है और वो भी Punjab हरियाणा का नहीं, देश भर के किसानों का आंदोलन है। लगातार ये आंदोलन देश के दूर दराज के जो प्रांत है वहाँ तक भी फैलता जा रहा है। और जो लोग किसान नहीं भी हैं, जैसे हम देखते हैं कि कमीशन एजेंट है, <coughs> आड़ती हैं, हमारे छोटे दुकानदार हैं, छोटे व्यापारी हैं, वो एक एक मंडी से पैसा इकट्ठा करके आदमी लेके यहाँ पर जो सहयोग देने के लिए आ रहे हैं, फिजिकली भी आ रहे हैं और माइक और जो सामान का सहयोग भी कर रहे हैं। तो इस सब के चलते, चाहे वो धार्मिक संगठन हो, चाहे वो सामाजिक संगठन हो, चाहे वो किसान संगठन हो, सब मिलकर इस आंदोलन को चला रहे हैं। आज किसान आंदोलन का ही ये प्रताप है कि देश की एक भी पार्टी, देश का एक भी कोई सूझवान नेता वो मोदी सरकार का समर्थन नहीं कर रहा। सारे के सारे लोग किसानों के हक में बोल रहे हैं। मगर ये सिर्फ मोदी सरकार है जो कारपोरेटरों के पास बिकी हुई है, अंबानी अदानी की वकालत कर रही है। तो जो लोकतंत्र की बजाय कुछ तानाशाही टाइप होता जा रहा है, जैसे हमारे से कोई खतरा हो। अगर लोकतंत्र को देश के लोगों से खतरा है तो ये सबसे बड़ा मजाक दुनिया में हिंदुस्तान को लोगों ने बना दिया कि सरकार सड़कों पर खाइयाँ खोद रही है, दीवारें निकाल रही है, कीलें लगा रही हैं। तो इतना मतलब हिंदुस्तान की दुनिया की नज़र में बुरी हालत या खस्ता हालत कभी नहीं हुई जो मोदी सरकार ने कर दी। तो अब दुनिया भर में दबाव है कि किसानों का आंदोलन जो इतना लंबा और इतना शांति प्रिय आंदोलन है, अनुशासित आंदोलन है, उसकी बात सुनी जाए और जो कानून बनाए गए हैं मोदी सरकार की ओर से किसानों के नाम पे कारपोरेटरों के लिए, उनको वापस लिया जाए। हम लोग शांति से बैठे हैं और लोकल लोगों का हमको बड़ा समर्थन हासिल है। आरएसएस के चंद लोग लोकल नहीं है, वो लोकल लोगों के भेस में भड़काने की कोशिश करते हैं लोगों को। मगर ये बच्ची को मैं जानता हूँ, ये डेमोन्स्ट्रेशन लेकर स्टेज पर भी गई, बोली भी, और ये अच्छी बात है कि इन लोगों ने ये साबित किया कि लोकल लोग क्या सोचते हैं और किस हो रहे हैं। इसलिए हम हाथ जोड़कर सभी भाइयों का धन्यवाद करते हैं और उम्मीद करते हैं कि वे आगे भी हमारे इस आंदोलन में जब तक जीत हासिल नहीं होती तो ऐसे ही डटे रहेंगे। सबको वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह और राम राम भाइयों।
ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਆ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲੀਡਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮਿਲਾਏ ਆ, ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੀ ਅੱਜ ਕੀਰਤੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਦਿੱਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ। ਸਟੇਜ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਬੋਲ ਕੇ ਆਏ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜੁੜੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਅੰਦੋਲਨ ਬਾਰੇ। ਨਾਲੇ ਰਾਮ ਪ੍ਰਸਾਦ ਬਿਸਮਿਲ ਜੀ ਦੀਆਂ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਸਾਡੇ ਆਡੀਅੰਸ ਨਾਲ ਫਿਰ ਸੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਮ ਪ੍ਰਸਾਦ ਬਿਸਮਿਲ ਜੀ ਇੱਕ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਐਸੇ ਯੋਧੇ ਰਹੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਸਤਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਪ੍ਰੀਤੀ।
सबसे पहले तो thank you उन सभी किसानों के लिए जो हमारे लिए, हमारे हकों के लिए यहाँ इतने दिनों से बैठे हैं। और हम यहाँ सब लोकल लोग हैं, उन सभी लोगों का जवाब देने के लिए हैं जो ये कह रहे हैं कि हम लोग इनका खिलाफ हैं, इनका समर्थन नहीं कर रहे। तो हम पूरी तरह से इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, लास्ट टाइम तक, आखिरी समय तक इन्हें सपोर्ट करते रहेंगे। हमसे जितना मदद पड़ेगी हम वो सब करेंगे। इन लोगों की वजह से उन लोगों को जो दो लोगों का दो वक्त का खाना नहीं मिलता था, उन्हें वो खाना मिल रहा है। तो ये कैसे कह सकते हैं कि हमें इनसे तकलीफ़ है, हमें प्रॉब्लम्स हैं। दुकानें लोगों की जो बंद पड़ी थी वो चलने लग गई, तो हमें उनसे तकलीफ़ कैसे हो सकती है। जो रोड बंद करे हैं, जो इंटरनेट बंद करे हैं, वो सरकार ने किए हैं, दिल्ली पुलिस ने किए हैं। तो ये किसानों के बस की बात तो नहीं थी। और ये फिर कह रहे हैं कि किसानों ने ये किया है, किसानों की वजह से हमें दिक्कत हो रही है, तो ये नहीं हो रही है। लोगों को एक आपस में लड़ाने की एक साजिश है और हमें जितना हो सके हम इनसे बचें। राम प्रसाद बिस्मिल की जो लाइनें थी, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। तो सरकार में कितनी ताकत है वो हम देखेंगे, क्योंकि सरकार की जब से आई है राजनीति में डिवाइड एंड रूल की जो स्ट्रैटेजी रही है वो हम सब जानते हैं। कभी मुसलमानों को आपस में लड़ा देती है, कभी सिखों को बाकी धर्मों से लड़ा रही है, लोकल और नॉन लोकल्स को भी बांट दिया है, तो पता नहीं किस किस को बांटेंगे। तो हम सब ने एक रहना है, एक बनेंगे तब हम सरकार से जीत पाएंगे, लड़ पाएंगे। और जो 26 जनवरी को हुआ उससे काफ़ी लोग टूट गए थे, मीडिया में भी आया कि वो बहुत गलत था। देखिए, 26 जनवरी को हम एक डेमोक्रेसी, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो लागू हुआ था। उस कॉन्स्टिट्यूशन में एक वर्ड है सेक्युलर। जब हम एक सेक्युलर कंट्री में रह रहे हैं तो एक तिरंगे के नीचे किसी जब एक निशान साहब का झंडा, एक सिख धर्म का झंडा लग जाता है, कुछ मिनटों के लगा था और तिरंगा वहाँ था, तो इतना बड़ा कोई बवाल नहीं हुआ था। हाँ, तरीका गलत था जिस तरीके से वो लगाया गया था, लेकिन जो भी हुआ उसके बाद आप लोगों की घेराबंदी कर लेंगे, आप उन्हें मारने पहुंच जाएंगे, इस तरीके से पोर्ट्रे करेंगे कि सब बहुत गलत हुआ, इन लोगों ने मारा पीटा। कितने लोगों को मारा, कितने लोग शहीद हो गए, कितने लोगों को डंडे बरसाए, वो किसी ने नहीं दिखाया, वो मीडिया ने नहीं दिखाया। जो दिखाना था वो दिखा रहे हैं, जो हुआ ही नहीं, एक दो लोगों के साथ हुआ उसे इस तरीके से दिखा रहे हैं। हमने देखा था मीडिया में क्या चल रहा है, बोल कुछ रहे हैं, दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है कि कोई पुलिस जो थी वो किसानों को मार रही थी, लेकिन दिखा क्या रहे हैं, बोल क्या रहे हैं मुँह से कि देखिए किसान पुलिस को मार रहे हैं, किस तरीके से उनके पीछे भाग रहे हैं। तो ये नहीं हुआ था, जो हुआ था वो दिखाए ना, वो तो दिखाते ही नहीं है। उसके बाद हम लोकल लोग हैं, हम यहाँ सब खड़े रहेंगे, आखिरी टाइम तक यहाँ खड़े खड़े होंगे। कितने दिनों से यहाँ लोग बैठे हैं, कितने शहीद हो गए। बचपन का ख्वाब तो किसी का नहीं होता ना कि हम कुर्बान हो जाएंगे, फिर भी आज वो शहीद हो गए। कितने लोग शहीद हो गए, किसके लिए हुए हैं? हमारे लिए। अब हमारा धर्म है, हमारा फर्ज बनता है कि हम उनके लिए खड़े हों और हम खड़े रहेंगे। Thank you.
ਤੁਹਾਨੂੰ ਯੂਥ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਤੀ ਆ, ਹੁਣ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਈਏ। सतपाल दहिया जी, जिन्होंने बहुत ज़्यादा जाट भाईचारे में इनकी बहुत रिस्पैक्ट है, प्रोफेसर भी रहे हैं ਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਆ थोड़ा सा। छोटू राम जी के बारे में आप बता दीजिए छोटे लफ्ज़ों में और कम लफ्ज़ों में, और थोड़ा सा अपने Punjab हरियाणा भाईचारे में, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਜੰਮੇ ਕਹਿ ਲਓ, ਹਜੇ ਯੂਥ ਆ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ Punjab ਹਰਿਆਣਾ ਇਕੱਠਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਪਿਆਰ ਵੀ ਵੇਖਿਆ। हाँ, वो जीवन आपने जिया है, तो उसके बारे में जो हमारे अमेरिका में, कनाडा में लोग बैठे हैं, जिनको शायद मालूम नहीं कि Punjab हरियाणा भी कभी इकट्ठा था, वो प्यार के बारे में आप कुछ बातें बोल दीजिए।
देखिए, ये हरियाणा का जहाँ तक संबंध है, वैसे आंदोलन शुरू हुआ Punjab से और फिर कुछ ऐसा रहा कि हरियाणा नज़दीक था, फिर भी मतलब कम मतलब कुछ पार्टिसिपेशन था। लेकिन अब हमारे यहाँ एक संगठनों का जो तरीका है वो खापे हैं। खापों के बड़े बड़े, कोई 300 गांवों की खाप है, कोई 90 गांवों की खाप है, कोई 150 गांवों की खाप है। तो जब बहुत ज़रूरी कोई इस पर का समाज में मतलब जागृति लाने का या कोई मुसीबत में, तो खापे मुकाबला करती हैं। तभी सभी खापों की पंचायत होती है बार बार, और वो फैसले कर लिए हैं सभी ने कि भाई हम किसान आंदोलन को पूरा समर्थन तन मन धन से और पूरी की पूरी मतलब सम्मिलित हो जाएंगी पंचायत। ये जो खापे हैं, अभी दादरी में भी 7 तारीख को बहुत बड़ी, कंडेला में भी हुई थी पंचायत, हमारे यहाँ अतल में पंचायत हुई थी, सोनीपत हम खुद दहिया से ताल्लुक़ रखते हैं, दहिया खाप की पंचायत हुई थी। तो ज़रूरी जो है ना मतलब जितने भी हैं ये पूरे तरह से आत्मा से अभी इस आंदोलन से जुड़ चुके हैं। दूसरी बात रही Punjab की, Punjab का और हमारे तो गोत्र भी बहुत से ऐसे हैं जो सम्मिलित हैं, जैसे मान हैं, मान सरदार भाई भी हैं और हम भी हैं, गिल हैं वो भी हैं और हम भी हैं, और बहुत से गोत्र। ये तो 300 साल पहले जो इतिहास बताता है तो हम एक ही थे, Punjab और हरियाणा में कोई अंतर नहीं था, एक ही सूबा था। अब ये मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको, जो छोटूराम के बारे में जो है कि 1935-24 से लेकर 35 तक जो अंतरिम सरकार बनी थी 35 के बाद, आज एक ज़रूरत है ऐसे किसान की जैसे चौधरी छोटूराम थे, उनका अपना मतलब एक तरीका था। आज़ादी से पहले ये चाहते थे कि मैं किसान को जागृत कर दूं ताकि इसका कोई आज़ादी के बाद शोषण ना कर सके, और इसमें वो पूर्णतः सफल रहे। उन्होंने मैं एक दो बात बताता हूँ जो बहुत ज़रूरी है उन्होंने की। 45% Punjab, संयुक्त Punjab के किसान की भूमि जो थी वो साहूकारों के यहाँ गिरवी रखी थी। किसी ने अगर 3 साल कर्जा लिया था उसका 6 गुना 7 गुना पैसा वापस जा चुका था, लेकिन जमीन नहीं छूटी। तो उन्होंने विधानसभा के अंदर एक कर्जा बिल पारित किया कराया, क्योंकि मेजोरिटी थी यूनियनिस्ट पार्टी की, और सभी मतलब जो थे उन्होंने कहा कि इतना पैसा जा चुका है और किसानों ने अपनी ज़मीन में हल जोड़ दिए अगले दिन। इतना बड़ा काम था। फिर मंडी एक्ट उन्होंने बनाया और मंडी एक्ट के अंदर किसान को प्रधान रहेगा।
अब सरकार को चाहिए कि इन तीनों कानूनों को वापस ले ले और एमएसपी जो है, जो मिनिमम प्राइस का एक फार्मूला है, उसको कानूनी रूप दे और लागू कर दे, तभी कोई हो सकता है ना। किसान कभी हारेगा नहीं, यूं ही चलेगा।
ਬਾਕੀ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ बहुत आपका नाम है जाट भाईचारे में, बहुत then है आपको, आपकी हरियाणा को। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਜਾਂ ਅੰਦੋਲਨ ਬਾਰੇ ਜੇ ਕੁਝ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਆਡੀਅੰਸ ਨਾਲ, ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ।
कोई ऐसी खास बात तो नहीं है, पर बाकी खास बात भी है, वो ये है कि हम कितने दिनों से इस आंदोलन के साथ जुड़े हुए हैं। दैया साहब, डीपी दैया जो हैं वो हमारे प्रधान हैं। हम जो है कुछ आदमी इस संस्था को बना करके अलग से एक ग्रुप बनाए हुए हैं और इन भाइयों से बीच में आ आ करके मिलते रहते हैं और इन लोगों की जो कुछ छोटी मोटी समस्याएं हैं जो हम हल कर पाए वो उनके हम मददगार बने जा रहे हैं। दूसरी बात ये है, जैसे अपने मास्टरियों ने बताया छोटू राम के बारे में, छोटू राम जो हैं एक हमारे देवता के रूप में भी प्रकट हुए हैं। किसान तो वो थे ही, और वो जो है एक बहुत ही नीचे लेवल से और ब्रिलियंट स्टूडेंट के रूप में थे। गरीब किसान थे, बहुत ही गरीब किसान, लेकिन पढ़ने में बहुत ही इंटेलिजेंट। उस ज़माने में पढ़ने वाला कोई कोई बच्चा निकल पाता था और उनके पास उस टाइम में कोई ऐसा साधन नहीं था कि वो अपनी कॉलेज की फीस दे सकें। वो भी उनके पिताजी जो हैं कि भाई मैं जो है साहूकार से कुछ पैसा लेके आता हूँ और तेरी फीस जो है हम पूरी कर दें। वो यहाँ से नज़दीकी गांव के थे, सबको मालूम है, वो सब चीज़ बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और वो जो है इंतज़ार करते रहे कि भी पिताजी अभी तक आए नहीं और मेरी जो ट्रेन का टाइम हो गया और ट्रेन अगर निकल गई तो वहाँ तक पैदल जाना भी बड़ा मुश्किल है। और रोहतक वो कॉलेज में पढ़ते थे। फिर वो इंतज़ार करके चले तो वहाँ देखे तो उनके पिताजी उस साहूकार का जो है पंखा झोल रहे हैं और वो सोए हुए हैं। वो ये देखे, वो आया तो बड़ा दुखी हो रहा कि मैं तो पैदल चल के आया और पिताजी तो पैसा नहीं ले रहे और उनकी जो है पंखा झोल रहे हैं। वो पंखे होते थे उस टाइप के कपड़े के और ऐसे एक पत्थर को बांध कर रखते थे हैं, और वो हिला रहे। तो बोला नहीं नहीं बेटा अभी बोलो मत, अगर सेठ उठ जाएंगे और हमें जो पैसा नहीं मिलेगा हम बड़े दुखी होंगे। तो उसी दिन से उन्होंने ठान लिया था, अगर मैं कुछ बन गया तो मैं इस चीज़ को ख़त्म करूंगा और लोगों को जब मैं जागृति लाऊंगा हैं। और उन्होंने वो जो भी मन में था वो उन्होंने करके दिखाया। आज हम उसी पोजीशन में होते जो ये करने जा रहे हैं। अभी ये जो मोदी साहब हैं ये उसी पोजीशन में चल गए कि हमारी जो ज़मीन वगैरह है वो सारी वापस उसी ढंग से चली जाए और हम बेदर्द हो जाएं। फिर वो जो है उन्होंने कानून अभी भी इन्होंने पैसा साहूकारों से ले करके हमारी हालत वही करने जा रहे हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रहे, हर आदमी मजबूत रहे, उसी पोजीशन में ना रहे। Please thank you.
Thank you sir ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ। ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਸ਼ੋਅ ਐਂਡ the time ਹੈ, ਪਰ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਕੁਝ ਕੀਮਤੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ ਸਤਬੀਰ ਦਈਆ ਜੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ ਸਰ ਜੀ ਕਿ ਬਹਾਦੁਰਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਰ ਕੀ ਸਥਿਤੀ ਹੈ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਲਈ?
मैं एक रिटायर्ड वन अधिकारी हूँ और मैं वो बात कहना चाहता हूँ जो कही नहीं गई और जो इग्नोर हो रही है। असल में हमने जब ये सरकार चुनी तो धार्मिक मुखौटे में गैर धार्मिक सरकार चुन ली हमने। धर्म का मतलब होता है किसी चीज़ को धारण करना, धारण करने का मतलब है करना उसको। कई काम ऐसे होते हैं जो करने योग्य होते हैं और कई काम ऐसे होते हैं जो करने योग्य नहीं होते। तो जो करने योग्य काम है जो उनको करता है वो धार्मिक है, और जो न करने योग्य काम है जो उनको करता है वो गैर धार्मिक है। तो ये जो सरकार बैठी हुई है ये सारा काम इसलिए उलट पुलट हो रहा है कि ये गैर धार्मिक सरकार है। गैर धार्मिक सरकार, अगर मैं कहूँ, ये किसान आंदोलन चला हुआ है इतना बड़ा, और इसके बारे में अफवाह फैलाना, इसके बारे में रास्ते रोकना, इसके बारे में सड़कें खुदवाना, ये सारे काम कैसे हैं? ये गैर धार्मिक काम हैं। जबकि वो हिंदुओं का उधर सबसे बड़ा प्रधान बना बैठा है। और ये जो लोग हैं, ये किसान हैं, ये हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, और जो है मुसलमान भी हैं, पारसी भी हैं, ईसाई भी हैं, सभी है। और सभी धर्म इसी बात पर आधारित हैं कि भाई करने योग्य क्या है और क्या नहीं करने योग्य है। तो जो ये हमारे किसान भाई आंदोलन करने हैं, ये करने योग्य है, ये धार्मिक है। और जो मोदी कर रहा है कि हमारी जमीनों को छिनवा दे, हमारे ऊपर दोबारा कर्ज चढ़वा दे, इस देश की जनता में कोई भी मजदूर है वो जो है ये जो है अनाज उसको जो है वो अकूत कीमत पर बिकवा दे, ऐसा कानून बना दे कि कोई भी कितना ही अनाज जो है वो स्टोर कर सकता है और अपनी मर्जी से जो है उसको बेच सकता है। आप सभी इस बात को समझते हैं कि जो मनुष्यता को तड़पाता है, जो मनुष्यता को तड़पाता है और उसको छोटा छोटा करके भूखा मार के और महंगे दाने देता है, वो धार्मिक है, तो बराबर बराबर बांटता है और सब उसके खेत से खाते हैं, वो धार्मिक है। तो ये गैर धार्मिक सरकार जब तक हमने चुनी है, हम ही इसको गिराएंगे और हम ही इसके जो ये तीनों कानून है इनकी धज्जियां उड़ाकर इनको तोड़ देंगे। और बहादुरगढ़ की जहां तक बात है, आंदोलन मजबूत है और सारे लोकल लोग जो हैं आंदोलन के साथ हैं, किसी किस्म की कोई फूटबाजी नहीं है। जय किसान, जय जवान।
Thank you ਜੀ। ਸੋ ਗੱਲ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਕੀਤੀ, ਜੈ ਜਵਾਨ ਜੈ ਕਿਸਾਨ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਜਵਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਫਸਟ ਹੈਂਡ ਅਕਾਊਂਟਸ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਵੇਖਿਆ। ਬਾਕੀ ਚਲੋ, ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਆ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਆ। ਇਦਾਂ ਹੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਅੱਗੇ ਬਣਾਈ ਰੱਖਣ ਤੇ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲਦਾ ਰਹੂਗਾ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ, ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ, Punjab ਵਾਲੇ, ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ। ਮਿਲਦੇ ਆ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਨਵੇਂ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।